अब बात करते हैं रिवा की जहां मुख्य मंत्री सिवराज सिंग चौहान ने कहा है कि प्रदेश की जनता ने कुरोना संक्रमर से बचाव के लिए पहला और दूसरा डोज लगवाने में देश में रिकार्ड स्थापिक किया है अब प्रिकाउसन डोज लगवाने की इस अभियान में प्रदेशवासी सक्री भागीदारी निभाते हुए समय सीमा में सत प्रस्तलक्ष प्राप्त करेंगे प्रदेश में लगभग 5 करोड लोग प्रिकाउसन डोज के लिए पात रहें सिदंबर माह तक 75 दिन चलने वाले इस जन अभियान में हम सामाजिक संगटनों, सोयम से भी संस्थाओं, आंगनवाडी इवं आसा कारी करताओं और सभी प्रदेशवास्यों के सहयोग से सफल होंगे मुखमंत्री चौहान ने कहा कि आजादी के 75 वे वर्स में सुरू हुआ यह भियान 75 दिन तक निरंतर जारी रहेगा प्रदेश में 12 करोड 15 लाग पात्र ब्यक्तियों को कोरोना के टीके लगाए गये हैं प्रदेश की 93 प्रस पात्र जनसंख्या के टीका करण के लिए मुखमंत्री चौहान ने सास्त विभाग के अधिकारी कर्मचारियों का अभार मानते हुए कहा कि बूस्टर डोज लगाने में भी प्रदेश रिकॉर्ड बनाईगा मुखमंत्री ने कहा कि कोबिड वैक्सीन अमरित महुस्तों में 18 वर्से से अधिक आयूबर के ऐसे समस्त ब्यक्ति जिन्होंने कोबिड 19 वैक्सीन की दुती डोज उपरांद 6 मां की अवधी पूर कर ली है वे सभी प्रिकॉसन डोज के लिए पात्र हैं जिन्हों ब्यक्ति को जिस वैक्सीन का दुती डोज दिया गया है उन्हीं प्रिकॉसन डोज के रूप में भी वही वैक्सीन दी जाएगी मुक्यमंत्री चौहान ने सभी सामाजिक संगटनों सोयम सेवी संगटनों धर्मगुरूं समाज के प्रिकॉसन डोज लगवाने के लिए जन्सामानी को प्रेद करने की अपील की है